Rahul Gandhi पर सनसनीखेज खुलासा। फूटा किताबी बम, गांधी परिवार में हड़कंप। मोदी प्रचंड देशभक्त, राहुल की राजनीति पस्त।
नमस्कार, Capital TV का खास शो बात तो चुभेगी देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आज एक बात Rahul Gandhi को बहुत ज्यादा चुभ गई है। नोटों के पहाड़ और तीन राज्यों में मिली गंदी हार के बीच Rahul Gandhi बुरे फंस गए हैं। Congress के लोगों ने ही Rahul Gandhi के साथ-साथ पूरे परिवार का घिनौना राज खोल दिया है, जिससे पूरी दुनिया में हड़कंप मच गया है। पीएम मोदी शाह भी हैरान रह गए हैं। तगड़े खुलासे के बाद खुद Rahul Gandhi भी बिलबिला उठे हैं, अपनी विदेश यात्रा तक रद्द कर दी है। दरअसल पूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee की बेटी Sharmishtha Mukherjee ने अपनी किताब से देश में सनसनी फैला दी है। एक के बाद एक जो तीर किताब के जरिए चलाए हैं, उससे Sonia Gandhi भी मुंह छिपाकर घूम रही है। तो आगे ट्विस्ट पर बात कर रहे हैं, उससे पहले शर्मिष्ठा की किताब ने कैसे Rahul Gandhi की धज्जियां उड़ा दी हैं, चलिए वो आपको बताते हैं। किताब में शर्मिष्ठा ने इस बार बताया कि 2018 में प्रणब राष्ट्रीय स्वयं संघ के दफ्तर क्यों गए थे। साथ ही ये भी दावा किया कि प्रणब वीर सावरकर को लेकर क्या सोचते थे। Sharmishtha Mukherjee ने क्या कहा, बताते हैं। बाबा ये सोचते थे कि सिर्फ वीर सावरकर अंडमान की सेलुलर जेल में रहे, कई साल तक सजा काटी, वहां किस तरह उत्पीड़न किया जाता था, कई लोग पागल हो गए या आत्महत्या कर लेते थे। उस तरह के टॉर्चर की स्थिति में अगर कोई दया याचिका लिख भी देता है तो उसका मतलब ये कतई नहीं है कि देश के प्रति उनकी कोई भावना नहीं थी। इंदिरा गांधी जी ने भी इस बात को स्वीकार किया। इंदिरा जी ने वीर सावरकर के नाम पर स्टाम्प निकाला, लेटर लिखा गया। ये एक नैरेटिव चलाया जाता है। एक तरफ बीजेपी बोलती है कि पंडित नेहरू का कोई योगदान नहीं था, दूसरी तरफ Congress कहती है कि वीर सावरकर को लेकर कहा जाता है कि वो कायर है। इस तरह की कहानियां गढ़ना देश के लिए ठीक नहीं है। तो शर्मिष्ठा ने साफ किया कि Congress कैसे वीर सावरकर पर झूठ फैलाकर माहौल बनाती थी, एजेंडा सेट करती थी, जो देश के लिए घातक रहा है। खैर, इसी के साथ शर्मिष्ठा ने राजीव गांधी का कार्यक्रम में कैसे Pranab Mukherjee को साइडलाइन कर कैबिनेट से निकाला गया, इस पर भी खुलासा किया है और क्या कुछ कहा बताते हैं आपको। मेरे पिता के बारे में राजीव गांधी या Sonia Gandhi क्या सोचते थे ये तो वही दोनों जानते हैं, लेकिन जहां तक मेरे पिता का अपना विश्लेषण था, उन्होंने अपने नोट्स में लिखा था कि राजीव गांधी ये सोचते थे कि मैं एक सख्त व्यक्ति हूं जो किसी की भी बात आंख मूंद कर नहीं मान सकता।
शायद यही वजह थी कि उन्होंने कैबिनेट से मेरे पिता को हटा दिया। तो खुद के काले चिट्ठे खुले तो गांधी परिवार इस किताब को बीजेपी की साजिश बता रही है। हैरानी की बात है, हर मुद्दे में इन्हें बीजेपी की साजिश ही दिखती है। जब ईडी एक्शन करे, इनके नेताओं का नोटों का पहाड़ निकले, तब भी कांग्रेसी बीजेपी की साजिश बताते हैं। कहीं हार जाए तो भी बीजेपी की साजिश होती है, लेकिन जब इनके हक में कोई फैसला होता हो तो क्यों ये लोग बीजेपी की साजिश नहीं बताते? ये सब मुद्दे से जनता का ध्यान भटकाने का इन लोगों का एजेंडा है, जिसे अब जनता सही से समझ चुकी है। Rahul Gandhi कैसे और क्या करे, कैसे पॉलिटिक्स करे, सबको असलियत दिख चुका है। यूं ही उन्हें राजनीति में पप्पू का टैग नहीं दिया गया। अब Sharmishtha Mukherjee Congress के लिए विलन बन गई है। उन पर बीजेपी की साजिश का टैग लगाकर Rahul Gandhi की गैंग तंज कस रही है। ऐसे में तो Congress के काले चिट्ठे खोलते हुए अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति ओबामा ने भी किताब लिखी थी, क्या वहां भी बीजेपी ने साजिश रची? खैर, अब शर्मिष्ठा ने Rahul Gandhi को पप्पू ही करार दे दिया। बिना किसी हुनर का एक ऐसा छात्र है जो अपने आप को होनहार दिखाने की कोशिश में लगा सकता है, लेकिन हरकतों से देखें तो Rahul Gandhi का दिमाग बिल्कुल खाली है। वहीं जब शर्मिष्ठा ने Rahul Gandhi, Sonia Gandhi को बेनकाब किया तो गांधी परिवार के दलाल लोग, या फिर यूं कहे कि Rahul Gandhi के चमचे Pranab Mukherjee को गालियां देने लग गए। कह रहे हैं कि उन्हें तो सब कुछ Congress पार्टी ने दिया, अब दिया तो क्या खैरत में दिया। ये लोग एक बात जान ले कि Pranab Mukherjee Congress की दिक्कतों को खत्म करने वाले नेताओं में से एक थे। उन्होंने गांधी परिवार को बहुत बड़ी-बड़ी मुसीबतों से बचाया, तो क्या उन्हें राष्ट्रपति बनाकर Congress ने कोई एहसान किया? खैर, Congress को उनसे दिक्कत तब हो गई जब नागपुर में Pranab Mukherjee आरएसएस के कार्यक्रम में पहुंच गए। Pranab Mukherjee वैसे भी सख्त लहजे और सोच समझकर चलने वाले नेता थे, तो उन्होंने तरीके से अपनी बातें Congress में रखी। ऐसा ही एक वाकया Congress में उस दौरान हुआ जब Rahul Gandhi राष्ट्रपति भवन में अचानक सुबह-सुबह Pranab Mukherjee से मिलने पहुंच गए। राहुल का इस तरह अचानक आना प्रणब दा को पसंद नहीं आया। खैर, उस दौरान दोनों की काफी देर तक बातचीत हुई और राहुल चले गए। जब इस मुद्दे को Pranab Mukherjee ने उठाया तो Rahul Gandhi के एक अधिकारी की तरफ से कहा गया कि गलती से शेड्यूल में पीएम की जगह एएम लिखा गया, इसलिए राहुल सुबह-सुबह पहुंच गए। जिसके बाद Pranab Mukherjee ने सीधे तौर पर कहा कि जिस व्यक्ति को समय का ही ध्यान नहीं, वो भला कैसे प्रधानमंत्री बन सकता है, कैसे वो पीएमओ संभाल सकता है। इन सारे किस्से को Sharmishtha Mukherjee ने बाकायदा अपनी किताब में बारीकी से उतारा है और यही रीजन है कि अपनी करतूत के खुलासे से Rahul Gandhi बुरी तरह से बौखला गए हैं। लेकिन शर्मिष्ठा भी Congress के दबाव के आगे बोलने से पीछे नहीं हट रही। उन्होंने साफ कह दिया कि Rahul Gandhi कैजुअली पॉलिटिक्स करते हैं तो उनका राजनीतिक करियर ज्यादा दिन का नहीं है, क्योंकि पॉलिटिक्स एक सीरियस बिजनेस है। इंसान को हर फैसले के लिए हर कदम पर एक्टिव होना पड़ता है और Pranab Mukherjee ये अच्छे से जानते थे कि Rahul Gandhi को क्या लत लग गई है। उन्हें बार-बार तो छुट्टियां मनाने विदेश जाना होता है।
अब राजनीति करने वाले लोगों के लिए तो कोई छुट्टी नहीं होती। ऐसे में अगर Rahul Gandhi गलती से प्रधानमंत्री बन जाते, सीन तो दूर दूर तक दिख नहीं रहा, लेकिन अगर बनते हैं तो क्या वो पंद्रह पंद्रह दिन विदेश छुट्टियां मनाने चले जाएंगे? अगर ऐसा होगा तो फिर देश कैसे चलेगा? फिर तो देश की बर्बादी तय है। ऐसे में शर्मिष्ठा ने Rahul Gandhi के अहंकार पर भी बात की और कहा कि जो शख्स कैबिनेट के फैसले को फाड़कर फेंक सकता है, हर मुद्दे में बिना सोचे समझे टांग अड़ा सकता है, अपने फैसले थोप सकता है, तो जाहिर सी बात है कि वो शख्स कितना अहंकारी हो सकता है, ये सबको समझ में आता है। दरअसल Rahul Gandhi ने सितंबर 2013 में प्रस्तावित अध्यादेश की कॉपी फाड़ दी थी। इस पर शर्मिष्ठा का कहना है कि पिता प्रणब खासे नाराज हुए थे। उन्होंने बताया कि पिता भी अध्यादेश के खिलाफ थे, लेकिन उनका मानना था कि इस पर संसद में चर्चा होनी चाहिए थी। उन्होंने क्या बताया, बताते हैं। कोई भी इस बात से सहमत होगा कि Rahul Gandhi का अध्यादेश फाड़ना बेहद अहंकारी और राजनीतिक तौर पर अपरिपक्व हरकत थी। मेरे पिता भी अध्यादेश के खिलाफ थे। ऐसा करने वाला Rahul Gandhi कौन होता है? वो तब कैबिनेट का हिस्सा भी नहीं थे। लेकिन गांधी परिवार की तानाशाही के आगे कोई बोल नहीं पाता, फिर चाहे फैसले पार्टी के खिलाफ हो या पार्टी के समर्थन में हो। यही रीजन कि Rahul Gandhi की वजह से तीन राज्यों में Congress की बुरी हार हुई। तमाम नेता आलाकमान पर ही भारी पड़ रहे हैं। आप राजस्थान का ही मामला उठाकर देख लीजिए। यहाँ Rahul Gandhi ने मनमानी चलाई, अपने ही दोस्त सचिन पायलट को किनारे कर दिया, गहलोत को राजस्थान की पूरी कमान सौंप दी। टिकट बंटवारे से लेकर हर फैसले में गहलोत को बुरा फंसाया। नतीजा देखिए क्या रहा। अपने ही दोस्त सचिन पायलट को किनारे कर दिया, गहलोत को राजस्थान की पूरी कमान सौंप दी। टिकट बंटवारे से लेकर हर फैसले में गहलोत को ही बुलाया गया। नतीजा देखिए क्या रहा। आखिर में Congress को हार का ही मुंह देखना पड़ा और जब हार गए तो गहलोत की लंका लगाने Rahul Gandhi बैठ गए। इनमेच्योरिटी मेच्योरिटी दिखाते हुए बैठक में ऐसे गहलोत से लड़ रहे हैं जैसे दो परिवारों की महिलाओं की लड़ाई हो रही है। Rahul Gandhi काम करने या फैसला लेने से पहले एक बार भी नहीं सोचते कि आखिर क्या कर रहे हैं। आखिर में जब उस काम का अंजाम पार्टी को झेलना पड़ता है तो पार्टी नेताओं पर अपनी भड़ास निकालते हैं। यही अब वो राजस्थान में भी कर रहे हैं। लेकिन Rahul Gandhi की गलती से पायलट काफी ज्यादा नाराज है। अब पायलट ने भी अड़ल रवैया अपनाते हुए ऐलान कर दिया कि या तो कमान उन्हें मिले या फिर खेल शुरू होगा। गहलोत किनारे नहीं होंगे और अगर पायलट को कमान नहीं दी गई तो राजस्थान में हार से भी बुरा हश्र Congress का हो जाएगा, क्योंकि तमाम नेता पार्टी छोड़कर दूसरे दल में जाने की तैयारी में बैठे हैं। पायलट सिंधिया वाला सीन दोहराने में अब वक्त नहीं लगाएंगे, क्योंकि हाथ से सत्ता निकल चुकी है। अब बात सिर्फ लाज की रह गई है। अगर उस बात को Rahul Gandhi ने नहीं समझा तो गुस्से में बैठे कांग्रेसी समझाने की तैयारी कर रहे हैं। इसी बीच शर्मिष्ठा के खुलासे ने Congress को हिलाकर रख दिया है। Rahul Gandhi तो अब कैमरे से मुंह छिपा।
छुपाकर भाग रहे हैं। जो जो लोग शर्मिष्ठा की किताब लॉन्चिंग में शामिल थे, खासकर दिग्विजय सिंह, सब Rahul Gandhi की हिट लिस्ट में शामिल हो गए हैं। किसी ना किसी तरह Rahul Gandhi अब इन लोगों पर भड़ास निकालेंगे। आगे आगे देखिए Congress में कैसे धमाका होता है। बात तो चुभेगी में फिलहाल इतना ही। कल किसी और मुद्दे के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।